गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको exercise 7.1 त्रिभुज है ना मैथ्स में पढ़ाने जा रहे हैं, जिसका पहला क्वेश्चन है त्रिभुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी और ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है। आकृति में देखिए, दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए बी डी के। तो आप आकृति देख ही रही हैं, है ना। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको बतानी है कि बी सी और बी डी के बारे में भी बताइए। तो दिया है ए सी बी डी एक चतुर्भुज है, जहाँ पे ए सी ए बराबर ए डी है तथा ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है। सिद्ध क्या करना है आपको? त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए बी डी के। तो उपत्ति करते हैं, मतलब सिद्ध करने की प्रोसेस। तो त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए बी डी में क्या है, ए बी बराबर ए बी, दोनों उभयनिष्ठ हैं, ए बी ए बी के बराबर है, है ना। उसके बाद हमने क्या लिखा है, कोण बी ए सी बराबर B A D, B A C बराबर बी ए डी, ये क्या है, ये आपको दिया है। और ए सी बराबर ए डी ये भी आपको प्रश्न में दिया हुआ है। तो जब तीन चीज़ें बराबर हो गई, भुजा, कोण और भुजा, एस ए एस, है ना, तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। तो हमने यहाँ पे लिख दिया एस ए एस सर्वांगसमता नियम। इसलिए बी सी बराबर बी डी, क्योंकि ये पूछा गया था कि बी सी और बी डी में के बारे में बताइए, तो हमने यहाँ पे लास्ट में लिख दिया इसलिए बी सी बराबर बी डी। तो आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा अच्छे से। इसको कॉपी में आप कर लीजिएगा, और मैंने वीडियो को थोड़ा सा रोका हुआ है जिससे आप सवाल को अच्छे से समझ जाएं और उसको कॉपी में कर सकें। तो इसको जो है फिर से आप देख लीजिए पूरा प्रश्न और अपनी कॉपी में कर लीजिएगा। बच्चों दूसरा क्वेश्चन ये है कि ए बी सी डी एक त्रिभुज है जिसमें ए डी बराबर बी सी और कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए है। आकृति देखिए, सिद्ध कीजिए कि इसमें आपको पहला सिद्ध करना है ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए सी और बी डी बराबर ए सी प्रूफ करना है। तीसरा प्रूफ करना है त्रिभुज ए बी डी बराबर कोण बी ए सी। तो ये चित्र बना हुआ है। आपको एक तरीका बता रहे हैं जिसके ज़रिए आपको रेखागणित में जितने भी सिद्ध करने वाले सवाल हैं उसको करने का तरीका क्या है वो बता रहे हैं। तो पहले हम लिखेंगे प्रश्न में दिया क्या है। अगर आप इतना भी लिख देंगे प्रश्न से देख के कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है नीचे, तो इस पे भी स्टेप में मार्क्स मिलते हैं। आपको दिया है ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें ए डी बराबर बी सी तथा कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए।
फिर दूसरा स्टेप आता है सिद्ध करना। अब आपसे ये प्रश्न में ही दिया हुआ है, सिद्ध कीजिए, तो दूसरे स्टेप में भी आपको नंबर मिलेंगे। यहाँ तीन चीज़ें हैं, आपने यहाँ लिख दिया। क्या सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम त्रिभुज बी ए सी, दूसरा सिद्ध करना है बी डी बराबर ए सी, और तीसरा सिद्ध करना है कोण ए बी डी बराबर कोण बी ए सी, है ना। तो अब दो स्टेप तो आपने सिर्फ प्रश्न से ही उतार लिए, तीसरा चित्र आपने प्रश्न का उतार लिया, तो आपने इसको अभी पूरा भी नहीं सॉल्व किया, आपने इतना ही लिख दिया प्रश्न से देख के, तो आपको जो है मार्क्स मिल जाएंगे। तो बच्चों कभी भी कोई भी क्वेश्चन आपको ना आए तो ब्लैंक ना छोड़िए, खासतौर से रेखा गणित में। तो अब उपत्ति आती है, उपत्ति का मतलब सिद्ध करना। दो त्रिभुज देखेंगे, त्रिभुज ए बी डी और बी ए सी, त्रिभुज ए बी और डी, ए बी और डी, और दूसरा त्रिभुज क्या है बी, दूसरा त्रिभुज आपका क्या था बी ए सी। तो बी ए सी में देखिए, है ना, बी ए सी इस वाले में देखिए, तो यहाँ पे आप ए बी बराबर बी ए लिखेंगी। ए बी, ए बी कहाँ है, ये है, और बी ए भी यही है, दोनों त्रिभुज में ये कॉमन है। दूसरा कोण डी ए बी बराबर C B A, D A B बराबर ये कोण और ये कोण आपको बराबर दिए ही हुए हैं, तो ये लिख देंगी। उसके बाद जो है तीसरा क्या है, ए डी बराबर बी सी, ए डी ये है, ए डी और बी सी बराबर एक लाइन के द्वारा चित्र में दिखाया गया है, तो ये दोनों आपस में बराबर है। तो जब तीन चीज़ बराबर हो जाती है तो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं, तो हमने इसमें लिख दिया त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम त्रिभुज A B B A C, S A S सर्वांगसमता नियम से, साइड एंगल साइड सर्वांगसमता नियम से, इसलिए बी डी बराबर ए सी। अब प्रूफ करना था, बी डी पहले ये प्रूफ कर दिया, फिर ये आ गया, है ना। जब सर्वांगसम हो जाते हैं तो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ये सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं हैं। और कोण ए बी सी बराबर बी ए सी क्यों हो जाएगा, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण हैं। तो यही आपको क्वेश्चन में प्रूफ करना था। एक बार फिर से वीडियो को स्पष्ट देख लीजिए कि आपको ये क्वेश्चन दिया है, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें ए डी बराबर बी सी, कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए दिया हुआ है आकृति में, और सिद्ध कीजिए कि एंगल त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए सी के, भुजा बी डी बराबर है ए सी के और कोण ए बी डी बराबर है कोण बी ए सी। तो बच्चों इसमें हमने आपको अभी बताया था कि क्या चीज़ दी है, क्या चीज़ सिद्ध करना है, उसके लिखने के बाद सिद्ध करने का प्रोसेस अपनाते हैं। तो जिन त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करना है चित्र में वही त्रिभुज पिक कर लेते हैं और तीन चीज़ें निकालते हैं। तो तीन चीज़ों में आपने साइड एंगल और साइड निकाल के प्रूफ कर दिया कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए सी के। तो जब ये सर्वांगसम हो गया तो बी डी बराबर ए सी और कोण ए बी सी बराबर कोण बी ए सी। तो बच्चों हमने 7.1 के दो क्वेश्चन आपको बता दिए हैं, इसमें और भी क्वेश्चन है प्रूफ करने वाले।
इसी विधि से आप इसको कॉपी में प्रूफ करेंगे और हमें बताएंगे। आपको अगर कोई डिफ़िकल्टी है, नहीं आ रहा तो मैं उसको।